हेलो, नमस्ते, सादर जय जिनेंद्र। आज का दिन है भाद्रपद शुक्ल तृतीया। वैसे तो पूरे भाद्रपद को त्योहारों के माह के रूप में मनाया जाता है, जहां हिंदू धर्म अनुसार इस दिन हरतालिका तीज का पर्व मनाया जाता है, वहीं जैन धर्म में इसे रोट तीज के रूप में मनाया जाता है। आज मैं आपके साथ रोट तीज पर बनने वाली पूरी थाली की रेसिपी शेयर करूंगी। इसे कैसे बनाया जाता है, इसमें मैं बनने वाली सारी चीज़ों की रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। इसमें बनाया है मैंने कैरमल खीर, मिर्ची के टपोरे, कच्चे टमाटर की सब्जी और तुरई की सब्जी। सबसे पहले हम बनाते हैं खीर। खीर के लिए मैंने यहाँ दूध को उबाल लिया है। यहाँ मैंने एक लीटर दूध को उबाला है। यहाँ इसमें हमको लगेगा वन फोर्थ बाउल के आसपास धोया हुआ चावल है। चावल को तभी डालना है जब धो के उसी टाइम डालना है, इसे भिगोना नहीं है। तो जब भी हमें डालना है उसी टाइम इसे वॉश करके इसमें डालना है। यहाँ मैंने वन फोर्थ बाउल लिया है राइस का। यहाँ आप अगर नाप से देखें तो एक से एक मुट्ठी भी नहीं कह सकते, डेढ़ मुट्ठी के आसपास इसमें चावल लगेगा आपको। ये परफेक्ट मेज़रमेंट है। इसे हमें उबलने के लिए रख देना है। अब इसके लिए हम कैरेमल तैयार करते हैं, या मैं आज कैरेमल खीर बना रही हूँ। इसको काजू के टुकड़े करके घी रख दिया था पैन में और बादाम बादाम के टुकड़े ले लिए हैं। इन्हें थोड़ा सा फ्राई करना है, फिर लास्ट में डालेंगे थोड़ी सी किशमिश। किशमिश जल जाएगी इसलिए बिल्कुल लास्ट में इसे ऐड करना है। किशमिश डाल के इन सभी को फ्राई करेंगे, फ्राई करके निकाल लेंगे। देखिए किशमिश और फूल गई है। अब हम कैरेमल बनाते हैं। यहाँ उसी घी में हमने डाला है शुगर। ये मेरी देशी जो खांड होती है वो है, यानी कि ब्राउन शुगर आप इसमें ऐड कर सकते हैं और चाहें तो नॉर्मल शुगर भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ एक छोटा सा बाउल शुगर डाला है मैंने। आप टेस्ट मीठे का अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं, लेकिन लगभग राइस के जितना हमको शुगर भी लगेगा। अब इसको अच्छे से मेल्ट होने तक हमें इसे हिलाते रहना है। ये बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें करना है ये प्रोसेस, नहीं तो शुगर जब मेल्ट होगी उससे पहले ही जल जाएगी। ये देखिए मेल्ट होना चालू हो गई है।
ये अच्छे से मेल्ट जब हो जाएगी शुगर, इसमें हमको ऐड करना है पानी और ढक्कन से ढक देना है। यहाँ मैंने इसमें लिए हैं जायफल, जावित्री और बड़ी इलायची के दाने और सिंपल इलायची, उन सबको चूरा करके इसमें ऐड कर दिया है। खीर हमारी उबलकर तैयार हो गई है। अब जो ये कैरमल है उसमें उबली हुई जो खीर है वो हम ऐड कर देंगे। ये खीर ऐड कर दी है हमने इसमें। फिर गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है और फिर इसे ड्राई फ्रूट से हम गार्निश करके सर्व कर देंगे। यहाँ सेफ्रॉन भी ऐड किया था, वो मिस हो गया है बताना मेरा। सेफ्रॉन थ्रेड भी, उसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अब हम रोट की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ हमने मोटा आटा लिया है, इसमें मोटे आटे से ही रोट आपका सही बनेगा। तो रोट कह लें या Khobaroti जो हमारे राजस्थान की फेमस है वो भी बिल्कुल इसी ढंग से बनती है। इसमें हमने अजवाइन डाल दिया है। इस अजवाइन को हाथ में लेके अच्छे से हथेली से क्रश करके डाल देंगे ताकि इसका अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे और घी ऐड करना है। यहाँ तीन से चार चम्मच के आसपास घी लगेगा। इसमें मोयन अच्छा होगा तभी हमारा रोट अच्छा खस्ता बन पाएगा। फिर इसे अच्छे से मसल लेंगे। फिर इसकी मुट्ठी बन जाए ऐसा आटा हो जाना चाहिए, ये आप देख लीजिए। फिर इसे हमें पानी की हेल्प से इसका आटा लगा लेना है। या अगर आपके पास मोटा आटा ना हो तो बारीक आटे में थोड़ी सी सूजी ऐड कर दें आप, तो आपको वही टेक्सचर आ जाएगा। आटा लगा के रेस्ट के लिए रख देंगे दस पंद्रह मिनट। अब हम तुरई छील लेते हैं। इसके साथ रोट के साथ इसका कॉम्बिनेशन होता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये जो इसका आगे का हिस्सा मैंने रखा है, ये हिस्सा मैं आपको ये टिप बता रही हूँ, ये हिस्सा अगर आप तुरई में डाल देंगे, कई बार ऐसा होता है कि तुरई कड़वी निकलती है, तो अगर आप ये ऐड कर देंगे बनाते टाइम और फिर लास्ट में इसको आप तुरई में से निकाल दीजिएगा, तो इससे आपकी तुरई जो कड़वापन आ जाता है कभी-कभी वो नहीं आएगा। तो इसका ऊपर का जो भाग है उसका तुरई का ले लिया है। फिर मैंने कढ़ाई में डाला है घी।
घी में हमने डाला है हींग, राई, जीरा और हरी मिर्ची। ये बड़े टुकड़ों में काट दी थी मैंने, आप चाहें तो बारीक इसका, अ, क्रश करके भी डाल सकते हैं, पर बड़ी होने से अगर बच्चे वगैरह नहीं खाते हैं तो आप निकाल सकते हैं बनने के बाद में। फिर हम इसमें अपनी जो, अ, तुरई हमने काटी थी वो इसमें ऐड कर देंगे। ये दोनों मैंने इसमें डाल दिए हैं। नमक और हल्दी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको ढक्कन लगा देंगे। कुछ देर में इसमें ये देखिए अपना पानी छूट जाएगा। फिर हम अपना, अ, धनिया पाउडर और मिर्ची डाली है, लाल मिर्ची, और थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर देंगे। तुरई बनके तैयार हो गई है। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है। अब हम इसके साथ में बना रहे हैं टमाटर मिर्ची की सब्जी। यहाँ मैंने हींग, राई, जीरा, सौंफ और कूटा हुआ धनिया ये सब डाला है। हरी मिर्ची ऐड की है। अब हम इसमें कच्चे टमाटर ऐड कर देंगे। नमक और हल्दी डाल दिया है। अब इसे हम कुछ देर के लिए ढक कर रख देंगे। सब्जी तैयार हो गई है। अब इसमें मसाले डाल देते हैं। धनिया पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर डाला है। सब्जी तैयार है। अब हम इसके साथ बनती है मिर्ची, तो हींग, राई, जीरा, सौंफ और कूटा हुआ धनिया, साबुत धनिया, ये सब इसमें ऐड किया है मैंने। फिर हरी मिर्ची ऐड कर दी है। इसे मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा इसमें सॉल्ट ऐड कर देंगे ताकि मिर्ची जले नहीं। मिर्ची के जो छींटे उड़ते हैं थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर देंगे तो उसमें से मिर्ची के छींटे नहीं उड़ेंगे। इसे मिक्स कर दिया है। अब इसमें थोड़ा सा नमक और हल्दी हम ऐड कर देते हैं। फिर कुछ सेकंड्स के लिए इसको ढक देंगे ताकि ये मिर्ची थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। फिर हम डालेंगे, अ, सूखा धनिया। सूखे धनिया की क्वांटिटी, अ, डबल डलेगी, उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है सूखा धनिया डाल के। और अगर आप यहाँ चाहें तो इस स्टेज पे इसमें लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं। अब Khobaroti का आटा गल गया है।
ये चौबीस हम इसमें चिमटी करेंगे। चौबीस भाग हमें करना होता है। चौबीस तीर्थंकर होते हैं, चौबीस भगवान होते हैं हमारे। तो यहाँ उस तरीके से हमको चौबीस वो करना है। और यहाँ चांदी की अंगूठी से ये बीच बीच में गोले से हम डिज़ाइन बना लेंगे। इससे क्या होगा कि जब हम रोटी सेकेंगे तो मोटी रोटी होती है हमारी, ये बहुत ज़्यादा थिक बनती है, तो रोटी अच्छे से अंदर तक स्टीम जाएगी इसमें और सिक जाएगी। ये देखिए अच्छे से इसे कर लिया है। अब इसे तवे पर उल्टा डाला था मैंने, ये जो पोर्शन छेद जो बनाए हमने उसको उल्टा डाल के करेंगे, फिर गैस पे उलट पुलट कर सेक लेंगे। दोनों तरफ से सेक लेंगे। ये रोटी सिक गई है। इसे सेकने में बिल्कुल आंच धीमी रखनी है और मिट्टी के तवे पर इसे बनाया जाता है। आप चाहें तो इसे बाटी के तंदूर या किसी में भी बना सकते हैं, पर इसकी सिकाई बहुत अच्छी होनी चाहिए। मिट्टी के तवे पर बनाने से बहुत अच्छी इसकी सिकाई होती है। अब ये देखिए हमारा रोट बनकर तैयार है। इसे ऐसे प्रिक करेंगे, फिर इसमें घी डालेंगे ताकि अंदर तक इसमें घी चला जाएगा। इसमें घी बहुत अच्छा डलता है, घी की क्वांटिटी होगी तो इसका बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो आयरन के तवे पर भी आप बना सकते हैं और आप चाहें तो इसको बाटी के ओवन में भी बना सकते हैं। तो आप इसे त्योहार या बिना त्योहार कभी भी बनाएं और एक बार खा के देखिए, बहुत ही अच्छी स्वादिष्ट ये रोटी बनकर तैयार होगी। इसे आप Khobaroti भी कह सकते हैं, रोट भी कह सकते हैं। तो एक बार ट्राई कीजिए। तो कैसी लगी आज की रेसिपी आपको? अगर अच्छी लगी है तो आप इसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर दीजिए। और आज आप पहली बार आए हो मेरे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में लगी बेल आइकन दबा दो ताकि मेरी सारी अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Thank you, thank you for watching. मिलते हैं फिर से नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ।